Welcome back to our class. आज हमारी क्लास है उत्तराखंड की। उत्तराखंड में हमारे जो उत्तराखंड की प्रमुख जल विद्युत परियोजनाएं हैं, ये जिन्हें बोलते हैं बांध या फिर जो डैम बने हुए हैं नदियों पे, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। कुछ शॉर्ट ट्रिक से करेंगे, कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि कौन से बांध का क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ उसमें आ सकती है एग्जाम में, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी। इसके अलावा आपको भारत के भी पढ़ने हैं और उत्तराखंड के भी, इनसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम में। अब सबसे पहले हम देखते हैं गढ़वाल रीजन के, गढ़वाल क्षेत्र के जो सबसे पहला जिला ले लिया हमने टिहरी। अब टिहरी से आपको पहले तो नदी का डिसाइड कर लेना, क्योंकि आपने नदियों वाला चैप्टर पढ़ लिया है। एक तो टिहरी में आपको नदी देखने को मिलेगी भिलंगना, जो मेन नदी है जो मैं बता रही हूँ। दूसरी मिलेगी भागीरथी, क्योंकि उत्तरकाशी से भागीरथी निकलती है टिहरी होते हुए, फिर ये देवप्रयाग में, देवप्रयाग वाले रीजन में, देवप्रयाग में अलकनंदा से मिलके फिर यह गंगा बना लेती है। तीसरी यहाँ टिहरी में गंगा हो सकती है, ठीक है, क्योंकि देवप्रयाग से आगे फिर गंगा चलने लगती है। तो ये तीनों नदी आपको मेन समझनी होगी कि ये हो सकती हैं। इन तीनों ही नदियों में ज़्यादातर जो टिहरी के बांध होंगे। अब आपके पास क्वेश्चन दो तरीके से आ सकता है कि निम्न जो कोई बांध दे दिया, बाय the way आपको बांध दे दिया, कोटली बांध किस जिले में स्थित है, एक तो ये बनेगा, और कोटली बांध कौन सी नदी पर स्थित है ये भी बन सकता है। तो आपको कुछ चीज़ें आप शॉर्टकट से देख सकते हैं। बाकी एक चीज़ और है, अगर आप जैसे ये शॉर्ट ट्रिक्स, शुरू शुरू में शॉर्ट ट्रिक्स बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन जब ये बहुत सारी हो जाती हैं, लगभग सौ से ऊपर निकलने लग जाती हैं एक ही सब्जेक्ट में, फिर आपको इतने सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं, तो ये याद रखना ही बहुत मुश्किल होने लगता है। ये मेरे साथ हुआ, ये सबके साथ होता है, ये आपके साथ भी होगा। तो आपको इसका एक ही इलाज है, रैपिड रीडिंग। आप इनको जल्दी जल्दी पढ़िए। जब भी इनका रिवीजन टर्न आ रहा है, आप एक तो रिवाइज़ करना स्टार्ट कर लीजिए, तो फटाफट पढ़िए। बस टिहरी झील में कोट भीगने लगे, आपको इतने में ही याद हो जाएगा। ज़्यादा इनको डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। बस इसका एक ही इलाज है, ये ट्रिक्स याद रखने का, रैपिड रीडिंग। चलिए अब आज हम स्टार्ट करते हैं अपना वन बाय वन। तो सबसे पहले टिहरी, देखिए मैं आपको पहले बांध बता दूं। एक है यहाँ पे टिहरी बांध परियोजना, भागीरथी नदी पे है। ये आपको पता है कि भागीरथी और भिलंगना दो का संगम होता है गणेश प्रयाग में, वहीं पे ही आपका टिहरी बांध बना हुआ है। तो भागीरथी नदी पे है टिहरी बांध। फिर है झालाकोट, ये है आपका धर्मगंगा। जब मैंने आपको भिलंगना नदी बताई थी, भागीरथी की सहायक नदी है भिलंगना, उसमें मैंने आपको उसके चार वो बताए थे, चार सहायक नदियाँ, मेदगंगा, दूधगंगा, धर्मगंगा और बालगंगा। मेद, दूध, धर्म, बाल, ऐसे आपने। तो धर्मगंगा किसकी सहायक नदी है? भिलंगना की। तो हो सकता है झालाकोट आपके पास या तो ऐसा आए, भिलंगना भी आ सकता है या फिर धर्मगंगा भी आ सकता है। तो आपको ये जिसकी सहायक नदी है वो भी याद रखना है, क्योंकि कई बार ये छोटी-छोटी नदियां ना देकर मुख्य नदी वो दे देता है। तो टिहरी में मैंने आपको बताया दो तीन ही है, भागीरथी और भिलंगना और तीसरी गंगा हो सकती है।
अब है कोटली भेल, ये है आपकी गंगा पे। फिर कोटेश्वर बांध है भागीरथी पे, भिलंगना बांध है भिलंगना पे, और लगरांसू बांध है आपका अलगाड़ पे। अब देखिए जो टिहरी बांध है ये तो आपको पता ही है भागीरथी पे, ये जनरली सबको पता होता है। टिहरी बांध का ही दूसरा पार्ट, ये कोटेश्वर जो बांध है ये टिहरी बांध का ही एक पार्ट है। टिहरी बांध तीन भागों में बटा हुआ है। तो टिहरी बांध का दूसरा जो पार्ट है वो है कोटेश्वर बांध, और कोटेश्वर बांध किस नदी पे है? वो भी भागीरथी पे होगा, यानी कि दो जो भागीरथी पे बांध हो गए वो कौन से हो गए? टिहरी बांध ही है दोनों, कोटेश्वर भी और टिहरी भी एक ही चीज़ है ये दोनों, ये हो गया। भागीरथी के आपके क्लियर हो चुके हैं। अब है आपका भिलंगना। देखिए भिलंगना बांध भिलंगना नदी पे, इसे याद करने की जरूरत नहीं क्योंकि भिलंगना से भिलंगना अपने आप ही याद हो जाएगा। अब बचा आपका गंगा नदी वाला, एक बचा है कोटली भेट पर, भेल परियोजना जो कि है गंगा नदी पर, और झालाकोट ये है धर्म गंगा, यानी ये भी भिलंगना पे है। तो इन दोनों को आप याद रखिए, झालाकोट और कोटली भेल। और तीसरा है लगरासू। लगरासू है आपका अलगाड़ नदी पे, छोटी छोटी जो नदियाँ होती है, गाड़ होती हैं, उस पे ये बना हुआ है। अलगाड़ पे है लगरासू। अब इसको आप ऐसे याद कर सकते हो कि आजकल हमने क्या कर दिया, धर्म को क्या है अपने अपने जो वातावरण है उससे झाड़ दिया है, झाल दिया है, ठीक है। तो झाला झालाकोट आपको याद हो जाएगा धर्म से। कोटली, कोटली का आप गंगा से याद कर सकते हो। अब बाकी कोटेश्वर मैंने आपको बता दिया, कोटेश्वर टिहरी बांध का ही एक पार्ट है। अब अगर आपको टिहरी के सारे बांध याद रखने हैं कि टिहरी में कौन-कौन से बांध हैं, एक तो आप नदियों से डिसाइड कर लेंगे। अगर आपके पास आया कि कोटली बांध निम्न में से किस नदी पर है और आपके पास दिया यमुना, टोंस, भागीरथी और गंगा, चार ऑप्शन आपको दे चुकी दिए हैं। अब आपको अगर ये पता है कि कोटली बांध जो है वो टिहरी में है, तो ये दो ऑप्शन तो आपके वैसे ही कट जाएंगे क्योंकि यमुना और टोंस का टिहरी से कोई मतलब नहीं है। तो कम से कम एलिमिनेशन तो होगा कुछ ऑप्शन का, तब आपके पास बचेंगे दो, भागीरथी और गंगा का। भागीरथी के भी आपने दो याद कर लिए हैं कि टिहरी है और उससे रिलेटेड जो कोटेश्वर बांध है, तो बचा गंगा। इस तरीके से आप कम से कम एलिमिनेट करना तो सीखेंगे, तो ये हो जाएगा। तो टिहरी के आप याद कर लीजिए कि टिहरी में कौन कौन से बांध हैं। टिहरी में आपके टिहरी झील में कोट भीगने लगे, टिहरी से एक तो टिहरी डिस्ट्रिक्ट हो जाएगा और टिहरी बांध हो जाएगा। झील से हो गया आपका झालाकोट, और कोट से आपकी दो चीज़ें हो जाएगी, कोटली और कोटेश्वर। दो कोट भीगे हैं, कोटली और कोटेश्वर। भी से हो गया भिलंगना और लगे से हो गया आपका लगरासू, लंगरासू। तो इस तरीके से आपके टिहरी बांध क्लियर हो गया है, सॉरी टिहरी जिले के बांध क्लियर हो गए हैं। अब है आपका पौड़ी। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ श्रीनगर। श्रीनगर जो जल विद्युत परियोजना, अब पौड़ी में आपको पता होना चाहिए कि श्रीनगर में बह रही है अलकनंदा नदी, जो कि आगे देवप्रयाग में जाके भागीरथी से मिल जाती है और उसके बाद बन जाती है गंगा। और उसके बाद है कालागढ़ बांध, ये है पश्चिमी रामगंगा में।
चीला है गंगा नदी में। और पौड़ी में जो है मुख्यतः जो नदियां हैं, एक तो नयार नदी है। नयार नदी दो भागों में बटी है, पूर्वी और पश्चिमी नदी। अलकनंदा आपकी श्रीनगर वाले रीजन में बह रही होती है, तो अलकनंदा भी पौड़ी में आएगी। उसके अलावा अलकनंदा जो मेन है वो चमोली में आपको देखने को मिलेगी। तो इस तरीके से आपको ये चीज़ पता हो गई। अलकनंदा और जो उसकी सहायक नदियां होंगी वो चमोली में देखने को मिलेंगी। बाकी अलकनंदा थोड़ी सी श्रीनगर में भी है तो वो पौड़ी में आ जाएगा। उसके बाद नयार वाला आपने देख लिया। और गंगा न, गंगा नदी है, ये भी पौड़ी में ही आती है। और पश्चिमी रामगंगा ये भी पौड़ी के अंतर्गत। तो आपको पहले नदियां देखनी पड़ेगी कि पौड़ी जिले में कौन कौन सी नदियां हैं। अब देखिए श्रीनगर जल विद्युत परियोजना मैंने आपको बताया, तो श्रीनगर में है अलकनंदा नदी बह रही है, तो ये तो सिंपली हो गया कि अलकनंदा नदी पे बना होगा। फिर है कालागढ़ बांध। कालागढ़ बांध बना हुआ है पश्चिमी रामगंगा, इसे पश्चिमी रामगंगा बांध भी बोला जाता है, रामगंगा बांध भी इसे बोला जाता है। कालागढ़ बांध हो गया। उसके बाद है चीला। चीला बना है आपका गंगा नदी पर। फिर है दुजाऊ और दुनाब, दो हैं। दुजाऊ आपका पश्चिमी नयार पे है और दुनाऊ आपका पूर्वी नयार पे है। और फिर है उत्यासु, ये है अलकनंदा पे। तो देखिए अब आपको समझ में आ गया है, या तो अलकनंदा या नयार या फिर दो और हो गई आपकी रामगंगा। और जो पश्चिमी रामगंगा है वो गंगा नदी की ही सहायक नदी है। ये नदी तंत्र में आपको मैंने बताया था, था कि और पूर्वी नयार पश्चिमी नयार भी गंगा नदी की सहायक नदी हैं दोनों। अब अगर पौड़ी के बांध आप देखो तो यहाँ पे ट्रिक है कि श्रीनगर में काली चील या फिर काला चील दो बार उड़ी है, दो से ये है दुजाऊ और दुनाव। ये आपको देखना है कि पश्चिमी नगर में दुजाऊ, पश्चिमी नयार में दुजाऊ है और पश पूर्वी नयार में दुनाब है। तो श्रीनगर से आपका श्रीनगर हो गया, काला से आपका कालागढ़ हो गया। अब रामगंगा कैसी है, पश्चिमी रामगंगा कैसी है आपकी, काली है, तो उससे हो गया कालागढ़। चील कहाँ उड़ रहे हैं, गंगा नदी के किनारे उड़ रहे हैं। इससे आप ये रख सकते हो चील गंगा नदी के किनारे उड़ रहे हैं तो चीला बांध हो गया गंगा नदी पे। अब दो बार से आपका ये है कि दुजाऊ और दुनाब, उड़ी से आप, ऊ से आपका उत्यांसु हो गया और ड़ी से आपका ये पौड़ी का ड़ी भी हो जाएगा। बाकी श्रीनगर आपको पता ही है श्रीनगर कहाँ है, पौड़ी में है। तो ये हो गया आपके पौड़ी के। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास चमोली के जो बांध है। अब चमोली से आपको समझ में आ जाएगा, एक तो अलकनंदा है, अब बाकी उसकी जो सहायक नदियां हो जाएंगी जैसे नंदाकिनी हो गया, पिंडर हो गया, बाकी पश्चिमी धौली गंगा हो गया। पश्चिमी धौली गंगा से आपको समझ में आ जाएगा धोबी, धोबी से यानी विष्णु प्रयाग। विष्णु प्रयाग किसके किसके तट पर बसा हुआ है, पश्चिमी धौली गंगा और अलकनंदा के संगम पर। बाकी सारी हो गई विरह गंगा, नंदाकिनी, ये सारी उनकी जो सहायक नदियां हैं मैंने आपको उसमें बताया था। अब देखिए एक एक करके हम देखते हैं।
अब अगर देखें राजभक्ति जल विद्युत परियोजना, ये है नंदाकिनी। नंदाकिनी के तट पर आपको समझ में आ गया होगा नंदप्रयाग है, किसकी सहायक नदी है? अलकनंदा की। फिर है विष्णुगाड़ पीपलकोटी परियोजना, ये है अलकनंदा का, अलकनंदा नदी पे बना हुआ है डैम। देवसारी बांध, ये है पिंडर नदी पे। मेल खेत बांध, ये भी पिंडर नदी पे है, पिंडर नदी के किनारे है आपका कर्णप्रयाग। ये सारे आपके रिवीजन हो रहे हैं नदी वाले। फिर है मलेरी झेलम तमक परियोजना। अब अगर ये क्वेश्चन ऐसा आ गया मलेरी झेलम, तो कहीं इसमें झेलम नदी, क्योंकि झेलम आपने सिंधु नदी तंत्र में भी पढ़ी है, और अगर झेलम ऑप्शन में आ जाए तो लोग इसे लगा सकते हैं, लेकिन इस जो अलग नाम दिखे उसे अच्छे से याद रखना है। मलेरी झेलम किसमें आपका? पश्चिमी धौलीगंगा में है। उसके बाद है उर्गम, ये है आपका कल्पगंगा में। फिर है गोनाताल परियोजना, ये है विरही गंगा में, विरही गंगा भी जोशीमठ में अलकनंदा से मिल जाती है। फिर है बनाला परियोजना, ये हो गया नंदाकिनी नदी पे। बावला नंद नंद प्रयाग परियोजना, ये अलकनंदा पे है। और नंद, ये देखिए आपको नंद नंद जो दिख रहे होंगे, नंद प्रयाग लंगाशु और न, बावला नंद प्रयाग, ये नंदाकिनी में ना होते हुए ये अलकनंदा में है, तो इनको याद रख लीजिए। अलकनंदा का नंद प्रयाग और अलकनंदा का नंद प्रयाग, ये दोनों अल, अलकनंदा में है। फिर ऋषिगंगा से ऋषिगंगा नदी पे है, ये तो इजी हो जाएगा, ऋषिगंगा रंग ऋषिगंगा तो याद रह जाएगी। और ऋषिगंगा किसकी सहायक नदी है? ऋषिगंगा मैंने आपको बताया था ये पश्चिमी धौलीगंगा की सहायक नदी है। एक फॉर्मूला भी बनाया था, ऋषि गणेश कियो गिरथी, तो ये पश्चिमी धौलीगंगा में गिरथी। तो ये चीज कुछ कुछ तो आपको याद हो जाएंगे, जैसे ऋषि गंगा याद हो गया, नंदा नंद प्रयाग जहाँ पे भी आ रहा है वो अलकनंदा से रिलेटेड है। अब अगर पिंडर के देखें तो पिंडर के हमें दो दिख रहे हैं, देवसारी और मेलखेत। तो देव कोई इंसान ले लीजिए, कोई लड़का ले लीजिए, वो खेत में काम कर रहा है मिलजुल के, उसके हाथ में क्या हो रही है, पीड़ा हो रही है। पिंडर से याद हो गया आपको, क्योंकि जब हमने कर्णप्रयाग याद किया था तब भी कर्ण में पीड़ा ही हुई थी, तो यहाँ पे भी उसको क्या हो रही है, पीड़ा हो रही है देव को, जब वो मिल के खेत में काम कर रहा है। फिर अलकनंदा का एक और है यहाँ पे विष्णुगाड़ पीपल कोटी, तो ये एक अलग याद करना पड़ेगा आपको। बाकी तीन चार तो आपको ऐसे याद हो गए। अब अगर आपको चमोली के याद करने की, चमोली जिले में कौन से हैं, तो वो आप ऐसे याद कर सकते हो कि चमोली राजा विष्णु ने देव से मेल मिलाप कर उसके लिए गहने चमोली में नंद ऋषि के साथ बना लिए। अब इसको इतना स्लो नहीं पढ़ना है, इसे फटाफट पढ़ना है। राजा विष्णु ने देव से मेल मिलाप कर उसके लिए गहने चमोली में नंद ऋषि के साथ बना लिए, ये तभी याद होते हैं। अब राजा से आपको राजा दिख रहा होगा, विष्णु से विष्णुगाड़ दिख रहा होगा, देव से आपको देवसारी और मेल से एक मेल खेत और मिलाप से आपका मलेरी झेलम तमक। फिर उसके बाद आ गया यहाँ उसके का जो ऊ है ये उर्गम से रिलेटेड है, उर्गम हो गया। फिर आपका गहने से हो गया गोहना ताल, फिर चमोली से तो चमोली हो गया। फिर आपको नंद जो दिख रहा है वो आपने जो नंद प्रयाग वाले देखे थे, फिर ऋषि, ऋषि गंगा वाला, और बनालिए से आपका बनाला और बावला नंद बावला नंद प्रयाग वाले दोनों चीज़ें हो गई हैं। अब आया आपका देहरादून। अब अगर हम देहरादून की बात करें तो देहरादून में दिखेगी आपको या तो यमुना या फिर आपकी टोंस, ये दोनों नदियां ही देहरादून की जो प्रमुख नदियां हैं उनमें आती है। और टोंस नदी यमुना की ही सहायक नदी है, ये आपको पता होना चाहिए। और निकलती कहाँ से हैं ये? ये निकलती हैं उत्तरकाशी से दोनों। तो उत्तरकाशी में भी आपको यमुना और टोंस दिखेगी, साथ में भागीरथी भी दिखेगी, क्योंकि गंगा और यमुना का दोनों का मायका कौन सा जिला है? उत्तरकाशी ही है। तो पहले हम देहरादून के देखते हैं, फिर हम उत्तरकाशी में जाएंगे। तो आपको यहाँ पे देहरादून में सबसे पहले दिख रहा है ग्लोगी जल विद्युत परियोजना। अब मैंने इसको जो ग्लोगी जल विद्युत परियोजना है इससे रिलेटेड एक फैक्ट आपको याद रखना है, ये सबसे पुराना, सबसे पुरानी अगर जल विद्युत परियोजना कोई है तो वो कौन सी है? ग्लोगी जल विद्युत परियोजना। और ये बनी है मसूरी के भट्टाफाल में। कई बार इसका नाम ग्लोगी जल विद्युत परियोजना न देकर मसूरी भट्टाफाल परियोजना ही दे देता है। अगर क्वेश्चन में आया कि सबसे पुरानी परियोजना कौन सी है तो मसूरी जल विद्युत, मसूरी भट्टाफाल परियोजना या ग्लोगी जल विद्युत परियोजना। अब देखिए आपको दो यमुना की दिखेंगी, एक नीचे भी है यमुना की, बाकी नीचे भी हैं। तो अगर यहाँ पे देखेंगे आप ब्यासी और लखवाड़, लखवाड़ और रिखवाड़ से भी आपको कुछ ध्यान आया होगा। मैंने आपको बताया था जब नगरों जो कौन सी नदी के संगम पे कौन से नगर स्थित हैं, तो लाख रिख करके मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था उसमें भी। तो देखिए ब्यासी और लखवाड़, तो ब्यासी और लखवाड़ ये किसके तट पर, इसकी ये किस पर बने हैं? ये दोनों बने हैं यमुना नदी पे। फिर है किसाऊ बांध। किसाऊ बांध लास्ट ईयर करंट अफेयर में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना हुआ था। ये जो सात राज्य हैं उनके सात राज्यों के द्वारा एक परियोजना चल रही है किसाऊ बांध, और उत्तराखंड की टोंस नदी पर ये बन रहा है, जिसमें उत्तराखंड, हिमाचल, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, ये दिल्ली और यूपी, ये सात राज्य जुड़े हुए हैं। बल्कि एआरओ में भी ये क्वेश्चन आया था करंट में कि निम्न में से कौन सा राज्य नहीं है, इस तरीके से कोई था। तो किसाऊ बांध कौन किस पे है? टोंस नदी पे। उसके बाद है छिबरो। छिबरो किस पे है? छिबरो भी आपका टोंस नदी पे, दो आपको ये टोंस नदी पे दिख गए। तीसरा आपको कुल्हाल, कुल्हाल आपका यमुना पे है, यमुना पे आपको अभी तक तीन दिख चुके हैं। इचारी है आपका, इचारी किस में है? इचारी भी आपका टोंस नदी पे है। और फिर है आपके सारे यमुना नदी पे ढालीपुरी, ढकरानी, हथियारी और खोदरी। इनमें आप देख रहे होंगे कि री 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 या नी नी कुछ इस टाइप का दिख रहा है।
अगर आप देखो ढालीपुरी ढकरानी, अगर आपको देहरादून के याद हो चुके हैं, उसके बाद ये याद नहीं हो रहा कि यमुना पे है कि टोंस पे, तो आपको जो थोड़ा सा वैसा दिख रहा है, वैसे तो इचारी भी आपको टोंस में दिख रहा है, पर इचारी के मैं अभी थोड़ा सा देख और कुछ बताऊंगी आपको। ढालीपुरी, हथियारी, खोदरी, ढकरानी, ये थोड़े एक जैसे से नाम दिख रहे हैं, तो ये किस में है आपके? यमुना में है, जिनके नीचे क्या है, जिनके पीछे क्या लगा हुआ है, री री टाइप का कुछ लगा हुआ है। अब यहाँ पे देखिए ब्यासी और लखवाड़ और कुल्हाड़। आपने एक कहानी सुनी होगी कि सोने की कुल्हाड़ी मिली थी नदी के अंदर से, कुछ इस तरीके की थी। तो ब्यासी कोई नदी मान लो, और कितनी कुल्हाड़ियाँ मिल रही हैं? लाख कुल्हाड़ियाँ मिल रही हैं यमुना में, ब्यासी नामक स्थान पे। ब्यासी आपको पता होना चाहिए कि ऋषिकेश और जब श्रीनगर के बीच में एक स्थान पड़ता है ब्यासी, तो वहाँ पे है, वहाँ पे यमुना नदी है, बह रही है, जबकि यमुना नहीं बह रही होती है, वो गंगा बह रही होती है, लेकिन यमुना नदी बह रही है वहाँ पे, और वहाँ पे मिल रही है कुल्हाड़ी। कितनी कुल्हाड़ियाँ मिल रही हैं? लाख, ब्यासी नामक स्थान में। तो इस सारी की सारी आपकी यमुना की एक साथ हो गई हैं। फिर बचा आपका किसाऊ, छिबरो और इचार, इचारी। एक बेचारा सा किसान है, बेचारा सा क्या है, इचारी का बना दो अब बिचारी, बेचारी सी किसान है, बेचारा सा किसान है, वो कहाँ कर रहा है अपनी खेती, क्या कर रहा है वो, वो कर रहा है टोंस नदी के किनारे। तो ये भी आपका टोंस नदी से हो गया। बाकी आप खुद से अपने शॉर्टकट ऐसे क्रिएट कर सकते हो, ये सारे आपको मिल गई, यहाँ पे एक लिस्ट मिल रही है। अब देखिए, अब अगर हम देखें कि देहरादून में कौन-कौन से बांध हैं, तो देहरादून में है, देहरादून में ये पहला ही शब्द हमने देहरादून जोड़ दिया है। देहरादून में ग्लोगी ने ब्यासी के लाख किस्से छुपाकर कुल्हाड़ी हथियार, क्योंकि आपको हथियारी भी दिखा था और कुल्हाल भी दिखा था, कुल्हाड़ी हथियार से बिचारी की डाली खोद डाली। अब देखिए देहरादून से देहरादून हो गया, ग्लोगी से आपका ग्लोगी परियोजना हो गया, ब्यासी से ब्यासी हो गया, लाख से आपका लखवाड़ हो गया, किस्से से आपका किसाऊ हो गया, छुपाकर से आपका छिबरो हो गया, कुल्हाड़ी से आपका कुल्हाल और हथियार से आपका हथियारी हो गया है। फिर आपका बिचारी, बिचा इचारी से बन गया आपका बिचारी, इचारी का हो गया आपका बिचारी, और फिर ढाली से आपका ढकरानी हो गया, और खोद से आपका खोदरी, सारी सारे यहाँ पे आ चुके हैं। तो ये हो गया आपके देहरादून के। अब आती है बात रुद्रप्रयाग की। तो रुद्रप्रयाग की अगर बात करूं तो आपको एक ही नदी मिलेगी, मंदाकिनी। मैं बहुत बार इसको बता चुकी हूँ कि केदारनाथ से ऊपर चौराबाड़ी ग्लेशियर है जो, जहाँ पे महात्मा गांधी जी की अस्थियाँ भी विसर्जित की हैं, वहाँ से निकलती है। मेन नदी जो है रुद्रप्रयाग की मंदाकिनी ही है। तो अगर आपको रुद्रप्रयाग के दो बांध पता है तो इनसे रिलेटेड नदी कौन सी है, मंदाकिनी ही है। यहाँ पे ज़्यादा कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और मंदाकिनी कहाँ पे मिलती है अलकनंदा से? रुद्रप्रयाग में भी मिलती है। साथ में ये क्वेश्चन भी आपका रिपीट हो गया। तो देखिए परियोजना है सिंगलो सिंगोली भटवाड़ी जल विद्युत परियोजना, ये भी मंदाकिनी में है। और चुन्नी सेमी परियोजना, ये भी आपकी मंदाकिनी में है। तो सिंगोली की चुन्नी या फिर या फिर इसे ऐसे बोल सकते हैं कि मंदाकिनी की चुन्नी सिल दी, मंदाकिनी की चुन्नी सिल दी, कहाँ सिली? रुद्रप्रयाग में। तो सारी की सारी चीज़ें आपकी एक साथ आ जाएंगी। रुद्रप्रयाग तक का आपका हो चुका है। होप आपको अभी तक का फिफ्टी परसेंट तो सुन के ही याद हो गया होगा, और बाकी आपको सिंगोली नहीं भी याद है, सिल, सिल तक भी याद है, तो आप अगर नाम देखोगे सिंगोली तो आपको केवल टिक मारना है। वहाँ पे हमें पूरा रिटन एग्जाम नहीं देना है कि जहाँ पे हमको लिखना कुछ हो, ये तो बस आपको थोड़ा बहुत भी अगर नाम याद है तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। अब बस अब आता है हरिद्वार का। तो हरिद्वार में आपकी एक ही नदी है, गंगा नदी। जो भी बांध है सब गंगा में है, जो यहाँ पे भी दिख रहे हैं आपको। अब देखिए, मोहम्मदपुर जल विद्युत परियोजना, पथरी जल विद्युत परियोजना और भीमगौड़ा जल विद्युत परियोजना। अब देखिए यहाँ पे है गंगा नदी। अब लेकिन आपको ये तीन नाम याद करने हैं कि कौन-कौन से हरिद्वार में, क्योंकि अगर एकदम से आ जाए भीमगौड़ा कहाँ है, भीमगौड़ा परियोजना, पहले तो यही क्वेश्चन आ जाए कि भीमगौड़ा निम्न में से क्या है, तो ये पता होना चाहिए कि ये जल विद्युत परियोजना है। अब एक मोहम्मद नाम का आदमी है, वो पत्थर लेके दौड़ रहा है किसके, भीम के गौड़े के पीछे। गौड़ हमारे यहाँ बोलते हैं गाय को, तो गाय के पीछे दौड़ रहा है मोहम्मद पत्थर लेके। कहाँ दौड़ रहा है? हरिद्वार में। और हरिद्वार में आपको पता है कि गंगा ही नदी है, तो नदी का कॉन्सेप्ट तो इसमें क्लियर है कि गंगा से ही रिलेटेड होगा। बाकी मोहम्मद और पत्थर लेके दौड़ रहा किसके, भीम के गौड़ के पीछे, तो हरिद्वार भी हो गया। अब है उत्तरकाशी, यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगी ये तेरह हैं आपकी, तेरह जल विद्युत परियोजनाएं हैं। अब हरिद्वार, अगर उत्तरकाशी की बात की जाए तो यहाँ आपको नदियाँ जो देखने को मिलेंगी वो हैं, एक तो आपकी भागीरथी नदी हो गई क्योंकि उसका मायका गंगा का मायका, यमुना नदी हो जाएगी, यमुना की सहायक नदी होगी आपकी टोंस नदी। ये सारी आपकी आ, आपको यहीं देखने को मिलेंगी भागी सॉरी उत्तरकाशी में। अब देखिए यहाँ से अगर हम देखें तो सबसे पहले है मोरी हनोल परियोजना, ये सारी आपकी टोंस नदी में। हनोल से आपको ये ध्यान आ जाएगा कि जौनसार में हनोल क्या है, क्या मनाया जाता है हनोल, ऐसा क्या है। फिर है आपकी हनोल त्यूणी परियोजना और तालुका साकरी परियोजना, तीनों हो गई आपकी टोंस नदी पे। फिर है मोरी हनोल, जबकि मनेरी भाली है आपकी भागीरथी पर। भागी से भाली, भागी भाली, भागी भाली दोनों एक जैसे हैं, तो मनेरी भाली किस पे होगी आपकी भागीरथी पे। फिर है आपकी सोनगाड़ा परियोजना, ये है यमुना नदी पे। नेटवाड़ा फिर से टोंस नदी पर है, टोंस की तीन ये थी और चौथी ये हो गई है। अब आई आपकी करमोली परियोजना, ये है आपकी जाड़गंगा नदी पर।
अब आपकी है यहाँ पे उत्तरकाशी की जो परियोजना है, उत्तरकाशी में कौन कौन से बांध हैं। तो उत्तरकाशी में सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि एक तो वहाँ पे होगी भागीरथी, क्योंकि भागीरथी ही गंगा है, गंगा का मायका उत्तरकाशी है। दूसरी होगी यमुना, यमुना और उसकी सहायक नदी, मुख्य सहायक नदी यमुना की टोंस नदी। भागीरथी होंगी, भागीरथी की जो सहायक नदियाँ होंगी वो भी आपकी उत्तरकाशी में ही होंगी। अब देखते हैं वन बाय वन कौन कौन सी यहाँ पे नदियाँ, कौन कौन से बांध और कौन कौन सी नदी आ रही है। सबसे पहले मोरी हनोल परियोजना, हनोल त्यूणी परियोजना और तालुका सांकरी परियोजना। तो ये तीनों हैं आपकी टोंस नदी पर। तो ये तीन हो गई हैं, मोरी हनोल, हनोल त्यूणी, हनोल हनोल की तो आपको समझ में आ गया टोंस से ही है। तालुका सांकरी ये भी आपकी टोंस हो गई। फिर आपकी मनेरी भाली परियोजना, भाली से भागीरथी, भाली भागी, तो दोनों हो गए आपके। मनेरी भाली का आपको समझ में आ गया कि ये हो गई भागीरथी की। अब है सोनगाड़ा, तो सोनगाड़ा है आपकी यमुना नदी पर। यमुना नदी में क्या गाड़ा हुआ है? सोना। यमुना नदी बहुत गहरी नदी है और उसमें गाड़ दिया आपने सोना, तो ये सोनगाड़ा। फिर है नटवाड़ा नदी, नटवाड़ा बांध, ये है आपका टोंस नदी पे, टोंस के तीन ऊपर थे, एक चौथा टोंस का फिर से ही आ गया। फिर है कर करमोली परियोजना, ये है जाड़गंगा। जाड़गंगा किसकी सहायक नदी है? जाड़गंगा है भागीरथी की सहायक नदी, और जाड़गंगा को ही बोला जाता है जानवी। तो या तो यहाँ पे ऑप्शन में जाड़गंगा आएगा या फिर ऑप्शन में आएगा जानवी, और अगर इनका दोनों का नाम ना दे दिया हो तो सीधा आ जाएगा ऑप्शन में भागीरथी। तो यहाँ से आपका नदियों वाला चैप्टर भी क्लियर होते हुए चल रहा है, जिस जिसने रिवीजन ना किया हो तो उसका थोड़ा बहुत रिवीजन हो जाएगा। फिर जाड़गंगा परियोजना है, तो जाड़गंगा से जाड़गंगा ये तो क्लियर है, सिंपल हो गया है। अब है आगे हनुमान गंगा परियोजना, ये भी हनुमान गंगा नदी पर है। हनुमान गंगा किसकी सहायक नदी है? हनुमान गंगा है यमुना की सहायक नदी, तो हनुमान गंगा से हनुमान हो चुका है, ये दोनों इजी थे। फिर है पाला मनेरी योजना, अभी आपने ऊपर देखा मनेरी भाली, मनेरी भाली कहाँ था? भागीरथी में। अब ये कैसा नाम है? सेम वैसा ही है, पाला मनेरी, मनेरी भाली और पाला मनेरी, तो ये कहाँ है आपका? ये भी भागीरथी में है। असी गंगा, असी गंगा परियोजना भी आपकी असी गंगा में है। असी गंगा को ही असीम गंगा भी कहा जाता है, और ये किसकी सहायक नदी है? ये है भागीरथी की सहायक नदी। फिर है जखोल सांकरी परियोजना। अब देखिए कुछ कुछ तो आपको नाम से याद हो जा रहे हैं, जैसे हनुमान गंगा हो गया, पाला मनेरी हो गया। फिर है जकोल सांकरी परियोजना, ये हो गया आपका सुपिन नदी पे। अब सुपिन नदी किसकी सहायक नदी है? ये है टोंस नदी की सहायक नदी। टोंस की जो प्रमुख सहायक नदियां हैं वो है रूपिन और सुपिन, ये आपको याद रखना, रूपिन और सुपिन किसकी सहायक नदी है? टोंस नदी की। फिर है लोहारी नाग पाला परियोजना, ये है भागीरथी की। आप देखो जहाँ जहाँ भी पाला गिर रहा है वो कहाँ गिर रहा है? भागीरथी पे ही गिर रहा है। पाला वाला जो भी कंसेप्ट है वो भागीरथी का ही है। तो सारे इससे हो गए आपके। और बाकी आपको यहाँ पे फॉर्मूला दिख रहा है कि मेरा हनोल से ताल्लुक है, मेरा से आप देख रहे होंगे मोरी हनोल ताल्लुक, और है। तो ताल्लुक है तक देख लिया आपने। उसके बाद है मने सोने नाइट को जाना है, बाकी सारे यहाँ पे आपको दिख जाएंगे जो भी यहाँ पे नाम है और वो सारे आपको यहाँ पे लिस्ट में दिख जाएंगे। अब गढ़वाल के तो हमारे सारे हो चुके हैं। अब आते हैं कुमाऊं रीजन के जो सारे बांध हैं, परियोजना है, उन्हें देखेंगे। तो कुमाऊं की जो नदियाँ दिखेंगी आपको, काली नदी हो गई, शारदा नदी हो गई, पूर्वी धौली गंगा, पश्चिमी धौली गंगा तो आपको अलकनंदा की सहायक नदी दिखेगी, वो बहती होगी चमोली वाले एरिया में, जबकि पूर्वी धौली गंगा आपको कुमाऊं में दिखेगी। तो वन बाय वन देखते हैं हम। सबसे पहले है उधम सिंह नगर। अब उधम सिंह नगर में है नानक सागर बांध, ये बना है देहुआ नदी पर। अब देहुआ नदी किसकी सहायक नदी है? ये है कोसी नदी की। और कोसी नदी किसकी सहायक नदी है? कोसी नदी है सहायक नदी गंगा की, जो कि गंगा से उत्तराखंड में, गंगा से मिलती है, उत्तराखंड में ना मिलकर वो यूपी में मिलती है। तो कोसी नदी गंगा की सहायक नदी हो गई। दूसरा है आपका तुमड़िया बांध परियोजना, ये बना है फीका नदी पर। फीका नदी किसकी सहायक नदी है? पश्चिमी रामगंगा की। पश्चिमी रामगंगा। और पश्चिमी रामगंगा भी गंगा की सहायक नदी, और कहाँ मिलती है ये गंगा से? ये मिलती है यूपी के कन्नौज में। ये मैंने आपको नदी तंत्र में बताया था। तीसरा है खटीमा जल विद्युत परियोजना, तो ये कहाँ है? ये बना हुआ है शारदा नदी पर। अब काली नदी को ही शारदा नदी कहा जाता है, लेकिन कहाँ से कहा जाता है और क्यों कहा जाता है? जैसे गंगा नदी का तो कंसेप्ट आपको क्लियर है कि देवप्रयाग के बाद अलकनंद भागीरथी नदी आपकी शारदा नदी कहलाती है। काली नदी जब ऐसे काला पानी ग्लेशियर से निकलते हुए इधर नेपाल और इधर पिथौरागढ़ से होते हुए आ रही होती है, तो चंपावत में, चंपावत बैराज, यहाँ तक तो ये काली कहलाती है, उसके बाद कहलाई जाती है ये शारदा। तो ये समझ में आ गया कि चंपावत के बाद काली का नाम क्या है? शारदा नदी है। तो शारदा नदी और काली नदी एक ही हैं, ये आपको समझ में आ गया। फिर है बेगुल बांध। बेगुल बांध बना है आपका सुखली और बेगुल नदी, तो ये आपको समझ में आ गया कि बेगुल से बेगुल हो गया। फिर है ढोरा बांध, ये बना है किच्छा नदी पर। बऊर बांध है आपका बऊर नदी पर। और हरिपुरा, हरिपुरा बांध है बाकरा नदी पर। बाकरा नदी भी मैंने आपको बताई थी किसकी सहायक नदी है, गंगा नदी की। तो ये सारे आपके हो चुके हैं यहाँ पे जो जो आपके उधम सिंह नगर में हैं। अब इसको आप ऐसे याद कर सकते हो कि उधम सिंह नानक को, ये आदमी है उधम सिंह नानक, तो वो क्या कर रहा है, तुम खटिया में बैठे बिगुल ढोल बजाते हो, तो तुम से आपका हो गया तुमड़िया, खटिया से खटीमा, और बैगुल क्या है आपका, बिगुल से हो गया बैगुल, ढोल से आपका ढोरा, और बा से आपका हो गया बऊर, बजाते से बा से बऊर, और हो से आपका हरिपुरा हो गया। तो ये सारे हो गए आपके उधम सिंह नगर के। अब आ गए चंपावत। तो चंपावत में आपको दो ही दिखेंगे, एक है पंचेश्वर बांध परियोजना। अब इस पंचेश्वर बांध का क्या मतलब है, ये भी इम्पोर्टेंट बांध है।
ये बनने जा रहा है, ये अभी निर्माणाधीन है, ये पूरा बना नहीं है। और ये है भारत सरकार और नेपाल, नेपाल दो राष्ट्रों के बीच की ये संयुक्त परियोजना है। तो ये क्वेश्चन बनता है पंचेश्वर परियोजना। अब ये किस पे बन रहा है? काली नदी पे, काली नदी। और दूसरा आपको देखने पर दिखने को मिल रहा होगा यहाँ पे शारदा नदी, तो टनकपुर, टनकपुर बांध परियोजना। तो ये वही स्थान है चंपावत का टनकपुर, जहाँ से काली को शारदा कहा जाता है। तो किस स्थान पे काली शारदा बन जाती है? टनकपुर नामक स्थान पे। और टनकपुर बैराज यानी टनकपुर बांध, टनकपुर परियोजना में इसका नाम आपका शारदा पड़ जाता है। तो दो चीज़ें आपको दिख गई। और पंचेश्वर का भी आपको ध्यान रखना। और पंचेश अभी तक का सबसे बड़ा बांध है टिहरी, भारत का भी और उत्तराखंड का भी। लेकिन जब पंचेश्वर बन जाएगा तो इसकी हाइट टिहरी बांध से भी ज़्यादा है। तो अभी लेकिन ये निर्माणाधीन है, उसके बाद ये क्वेश्चन ऐड होगा। बट अभी बस आपको ये ध्यान रखना है कि ये किसकी, किन दोनों राज, राष्ट्रों के बीच की परियोजना है, भारत और नेपाल के। और चंपावत का आपको क्या ध्यान रखना है, पाँच टन बांध चंपावत में है। पाँच टन बांध कहाँ है? चंपावत में है। पाँच तो काली पे है और शारदा नदी का आपको मैंने बना दिया, बता दिया कि टनकपुर से इसका नाम चेंज होके शारदा होता है। अब दिख, अब आपको दिख रहा है यहाँ पे पिथौरागढ़ का। तो पिथौरागढ़ में है पहले करमोली लुम्पी तल्ली परियोजना, तो ये है गौरी गंगा नदी पर। फिर है चुंगर चाल परियोजना पूर्वी धौली गंगा पर। पश्चिमी धौली गंगा का आपने देख लिया था, पूर्वी धौली गंगा अब यहाँ पे दिखने को मिलेगी आपको। गौरी गंगा हो गया या पूर्वी धौली गंगा हो गया, ये सहायक नदियां हैं काली नदी की। अब काली और गौरी का संगम भी मैंने आपको बताया है जौलजीबी में होता है। अब रशिया बगड़ है, ये भी गौरी गंगा की है। फिर छिरकिला है पूर्वी धौली गंगा। अब आपको देखने को मिल रहा होगा पिथौरागढ़ में या तो गौरी गंगा दिख रही है या फिर पूर्वी धौली गंगा दिख रही है। फिर है मोती घाट, मोती घाट में क्या है, दानी बगड़ नदी। टांगा, ये भी दानी बगड़। तो एक मोती नाम का आदमी है, बहुत दानी आदमी है, और उसने क्या खरीद लिया, टांगा खरीद लिया है। तो ये तीनों चीज़ें आप ऐसे रिलेट कर सकते हो। फिर है बोकांग बेलिंग, पूर्वी धौली गंगा। गरबा तवा घाट काली नदी पे। तवा कैसा होता है, काला होता है, तो तवा घाट कहाँ है, काली नदी पे है। धौली गंगा जल विद्युत परियोजना, तो धौली गंगा से आपको ध्यान रखना है कि पूर्वी धौली गंगा में है। ये ध्यान रखना कि अगर धौली गंगा जल विद्युत परियोजना आती है और ऑप्शन में पश्चिमी और पूर्वी अगर दोनों दिए जाते हैं तो ये कुमाऊं की परियोजना है पूर्वी धौली गंगा, और कहाँ है ये, पिथौरागढ़ में है। तो ये आपको ध्यान रखना इंपॉर्टेंट जो इसमें है। बाकी आपने देख लिए हैं। अब यहाँ पे अगर देखें आप तो गढ़ से कचरा छीन के मोटी बोली घर धोले, घर या घर धोले। अब गढ़ से हो गया आपका पिथौरागढ़, का से हो गया क, अ, करमोली और चा से हो गया आपका चुंगर और रा से हो गया रसिया, छीन छी से हो गया आपका छिरकिला और मोटी से मोती घाट, टा से आपका टांगा हो जाएगा और बोली बो से हो गया आपका बोकांग या बोलिंग और फिर आपका घर का घर से हो गया गरबा और धोली से आपका धौली गंगा, ये सारे आपके हो गए। उसके बाद है अल्मोड़ा। अल्मोड़ा में एक ही है कोठार परियोजना जो कि आपका बना हुआ है कोसी नदी पे। को से को याद कर सकते हैं आप इसे, तो अल्मोड़ा का ज़्यादा इतना टफ नहीं है। बाकी जहाँ पे आपको ज़्यादा दिख रहे हैं उनकी ट्रिक्स को दो तीन बार रैपिड रैपिडली उन्हें बोलिए, जल्दी जल्दी बोलिए तो वो अपने आप ही दिमाग में फिर घुस जाती है। चंपावत में भी फिर इजी है, बाकी सारी मैंने आपको बता दी है वन बाय वन। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, good luck for your exam.